In association with Himalaya Quista Pro.
Sehat का ये एपिसोड आप तक लाए हैं Himalaya Quista Pro whey protein. ये बना है खास जड़ी बूटियों से जो मसल स्ट्रेंथ बढ़ाने और उसकी रिकवरी में मदद करता है। अभिनव उनतीस साल के हैं और सुबह दस बजे से लेकर रात के आठ नौ बजे तक तो ऑफिस में रहते हैं। उनका सारा दिन एक कुर्सी पर बैठे बैठे बीतता है। जब वो थक हार कर घर वापस आते हैं तब उनके शरीर में इतनी जान नहीं बचती कि वो एक्सरसाइज कर पाएँ या फिर जिम जा पाएँ। इस वजह से पिछले एक साल में उनका दस किलो वजन बढ़ा है। अब वो ओवरवेट हो गए हैं और इसकी वजह से उन्हें कई हेल्थ इश्यूज भी आ रहे हैं। अभिनव ने इधर उधर लोगों से सुना है कि कुछ तरीके हैं जिनसे वो अपना फैट मांसपेशियों में बदल सकते हैं, यानी फैट को मसल में कन्वर्ट कर सकते हैं। अभिनव अब मसल्स बनाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि हम इसमें उनकी मदद करें, एक्सपर्ट से पूछकर बताएं कि वो ऐसा कैसे कर सकते हैं। अब हम फैट और मांसपेशियों के बारे में अक्सर सुनते रहते हैं और हम सब यही तमन्ना रखते हैं कि कैसे भी हमारा फैट, हमारी चर्बी कन्वर्ट होके मसल्स में बदल जाए। पर आपने कभी सोचा है कि इन दोनों में यानी फैट और मसल्स में क्या फ़र्क होता है और ऐसा क्यों है कि फैट गेन करने पर आप मोटे लगते हैं और मांसपेशियां गेन करने पर तंदुरुस्त? सुनिए।
हम लोगों ने फैट को एक बहुत बुरा नाम दे दिया है और मसल्स को एक बहुत अच्छा नाम दे दिया है, पर ये ट्रू नहीं है। मसल्स की बॉडी में एक फंक्शन होती है और फैट की भी बॉडी में एक फंक्शन होती है। पर मसल्स और फैट में डिफरेंस क्या होता है? एक तो मसल्स ज़्यादा डेंस होते हैं, हमारे बॉडी में लेस स्पेस लेते हैं। मसल्स जो होता है थोड़ा सा लिप शिप टाइप का होता है और बॉडी में ज़्यादा स्पेस लेते हैं, तो इसलिए जब फैट गेन होता है तो हमारी बॉडी ज़्यादा बढ़ जाती है। हम मसल्स को कभी फैट में बदल नहीं सकते हैं, पर मसल्स फैट को ऑक्सीडाइज करती है। उसका मतलब जब हमारे मसल्स बढ़ते हैं तो इससे फैट ऑक्सीडाइज होकर कम हो सकता है, पर फैट कन्वर्ट नहीं होता है मसल्स में। जब हमारे मसल्स स्ट्रांग होते हैं तो इससे क्या होता है, हमारी बोन्स प्रोटेक्टेड रहती हैं, हमारे लिगामेंट्स, हमारे जॉइंट्स प्रोटेक्टेड रहते हैं। तो जैसे अगर मैं चल रही हूँ और मैं गिर गई, तो अगर मेरे मसल्स मजबूत हैं तो ये मेरे बोन्स को प्रोटेक्ट करेंगे और मुझको फ्रैक्चर या कुछ लिगामेंट टेयर नहीं आएगा। अगर मेरे मसल्स वीक हैं तो जब मैं गिरूंगी तो मुझको एक फ्रैक्चर आ सकता है, एक लिगामेंट टेयर आ सकता है और प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम अपने मसल्स को मजबूत रखें। वैसे तो फैट की भी एक बॉडी में एक बहुत अच्छा फंक्शन रहता है, स्पेशली खासतौर वुमेन के लिए। अगर हमारा फैट लेवल बहुत कम हो गया तो हार्मोनल फंक्शन भी इफेक्ट होता है।
कभी कभी जब फैट बिल्कुल कम हो जाता है बॉडी में तो वुमेन के पीरियड्स रुक जाते हैं। तो ये भी ज़रूरी है कि हम लोग फैट लेवल्स को भी मेंटेन करें, क्योंकि फैट का भी एक बहुत ज़रूरी रोल है मेटाबॉलिज्म में और हमारी बॉडी की फंक्शंस के लिए। मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए डेफिनेटली थोड़ा सा हमको वर्कआउट करना पड़ता है और जो मसल्स के फाइबर हैं, जब हम वो तोड़ते हैं वर्कआउट के थ्रू, फिर वो जब फिर से बनते हैं तो ज़्यादा मोटे बनते हैं। तो इसलिए जब हम वेट ट्रेनिंग करते हैं, और वेट ट्रेनिंग एक बहुत अच्छी चीज़ है मसल गेन के लिए, तो उसमें हम मसल फाइबर्स को तोड़ते हैं क्योंकि वो रीबिल्डिंग प्रोसेस जब होता है और वो प्रोटीन के द्वारा होता है, तो इसलिए वेट ट्रेनर्स प्रोटीन लेते हैं क्योंकि मसल रीबिल्डिंग के लिए हमको प्रोटीन की ज़रूरत होती है। और जब मसल फाइबर्स रीबिल्ड होते हैं वो ज़्यादा बड़े होते हैं, ज़्यादा मजबूत होते हैं और ऐसे हमारी मसल बढ़ती है, फैट ऑक्सीडाइज होता है और कम होता है। योग एक बहुत ही अच्छा तरीका है हमारे मसल्स को बिल्कुल सपल और स्ट्रॉन्ग रखने के लिए। योग से क्या होता है कि मसल्स तो बनते हैं पर मसल्स की फ्लेक्सिबिलिटी भी रिटेन होती है। कभी कभी जब बहुत ज़्यादा वेट ट्रेनिंग करते हैं और बिल्कुल हम लोग योग नहीं करते हैं तो मसल्स बहुत स्टिफ हो जाते हैं, बहुत कड़क हो जाते हैं। तो उन मसल्स को स्ट्रॉन्ग और फ्लेक्सिबल दोनों रखने के लिए योग बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। और योग बहुत अलग अलग किस्म के होते हैं। अब वही योग आसन अगर आप टू या थ्री मिनट्स के लिए होल्ड करेंगे तो आपके इससे मसल्स मजबूत बनेंगे। अगर आप वही आसन टेन सेकेंड्स के लिए रिटेन करोगे तो वो कम आपके मसल्स बनेंगे। तो योग भी एक बहुत अच्छा तरीका है मस्कुलर ग्रोथ के लिए।
सुना आपने, फैट मांसपेशियों में बदल तो नहीं सकते डायरेक्टली, पर मांसपेशियां बनाने में आपका फैट कम हो सकता है, इसलिए आपका वजन भी कंट्रोल होता है। मजबूत मांसपेशियां बनाने के लिए अच्छी डाइट के साथ साथ आपको योगा और एक्सरसाइज करनी चाहिए, पर हाँ, दोनों की ही शुरुआत किसी एक्सपर्ट की निगरानी में ही करें प्लीज़। अब बढ़ते हैं सेहत के अगले segment की तरफ, तन की बात। जानिए क्या उंगलियां चटकाने से arthritis हो सकता है? अक्सर ऐसा कहा जाता है कि उंगलियां चटकाने से arthritis हो जाता है, पर क्या ये सच है? जवाब है नहीं। हमने आपको पहले भी बताया है, आपकी उंगलियों के जो जॉइंट होते हैं उनमें एक फ्लूइड होता है, सिनोवियल फ्लूइड नाम का। ये ल्यूब्रिकेंट का काम करता है। अब इस फ्लूइड में कुछ गैसेस होती हैं जैसे कि oxygen, nitrogen, carbon dioxide types. जब आप उंगलियां चटकाते हैं तो ये गैसेस रिलीज होती हैं, निकलती हैं, इसलिए ये पॉप की आवाज़ आती है। पर इससे आपको arthritis नहीं होता। पर हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि आप उंगलियां खूब चटकाना शुरू कर दें। कुछ लोगों को आदत भी होती है। arthritis ना सही पर आपको और भी दिक्कतें हो सकती हैं, जैसे जॉइंट्स में सूजन आ सकती है और चीज़ों पर ग्रिप ना बन पाने की भी प्रॉब्लम हो सकती है। समझे? अब बढ़ते हैं सेहत के आखिरी segment की तरफ, खुराक यानी झकास सी हेल्थ टिप। जाने अगर thyroid है तो आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं।
हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से आपको हाइपरथायरॉयडिज्म और हाइपोथायरॉयडिज्म हो सकता है, यानी कि thyroid हो सकता है। अब थायरॉयडिज्म से निपटने के लिए आपको दवाइयों के साथ साथ डाइट का भी ख्याल रखना होता है। इसमें आपकी डाइट कैसी होनी चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं, ये हमें बताया डॉक्टर विभूषा ने। देखिए, सबसे ज़रूरी है आयोडीन। ये सेंधा नमक और नारियल पानी का इस्तेमाल करके आपको मिल सकता है। सेलेनियम और जिंक दो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, रोज़ इनका सेवन करना ज़रूरी है। हर दिन दो से तीन अखरोट खाइए। thyroid में विटामिन डी लेना भी ज़रूरी है, इससे thyroid में जो हार्मोन तैयार होते हैं वो बैलेंस में आते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जिनका आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। रसायनों का इस्तेमाल करके की गई खेती में जो रसायनों के अवशेष होते हैं उनकी वजह से thyroid का इम्बैलेंस हो सकता है। इसलिए अगर आप पहले से thyroid की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो ये ध्यान रखिए कि आप ऑर्गेनिक या फिर नेचुरल तरीके से उगाए गए अन्न, फल, सब्जियां यही खाएं। शक्कर और नमक की मात्रा अपने खाने में कम से कम रखिए, इससे आपके जो thyroid हार्मोन्स हैं वो बैलेंस में आएंगे। आज सेहत पर इतना ही। अगर आप एक डॉक्टर हैं, हमसे कुछ शेयर करना चाहते हैं तो जो ईमेल आईडी इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही है उस पर हमें एक मेल भेज दीजिए। जाते जाते एक मज़े की बात सुनते जाइए। लल्लनटॉप का सबसे ठेठ, सबसे खुरदुरा और सबसे बिगड़ैल बेबी आ गया है पॉडकास्ट बाजा। सुनने के लिए डाउनलोड करिए दी लल्लनटॉप ऐप आज ही। शुक्रिया।
लल्लन टॉप का सबसे ठस, ठेठ और ठसकदार बेबी आ गया है लल्लन टॉप का पॉडकास्ट जिसका नाम है बाजा, और ये बजेगा सिर्फ लल्लन टॉप ऐप पर।